स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Comfy Cars में और आज हम बात करेंगे नौ upcoming cars के बारे में जो ये साल 2024 में भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। इसलिए आप वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपको इन कार्स की सारी जानकारी मिल जाए। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है X U V three hundred facelift. X U V three hundred का फेसलिफ्ट बहुत जल्द भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाला है, जिसकी कीमत चालू होगी आठ लाख रुपये से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन चौदह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है उसमें यहाँ पर कंप्लीटली चेंजेस किए जाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस कर देंगे और लॉन्च कर देंगे, क्योंकि अगर कंपनी ऐसा करती है तो इस कार की जो सेल्स है वो गिर सकती है। क्योंकि यहाँ पर नेक्सॉन जब से लॉन्च हुई है उसने मार्केट में एक तगड़ा कॉम्पिटिशन बना दिया है। तो यहाँ पर महिंद्रा को भी अपनी एक्सयूवी में बहुत ही सारे चेंजेस करने पड़ेंगे। एक शानदार लुक्स आपको मिलने वाला है, जो हेडलाइट्स वगैरह वो भी आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स में मिल जाएगी और जो ओवरऑल डिज़ाइन है वो भी आपको बहुत ही तगड़ा मिल जाएगा। अब यहाँ पर दूसरा चेंज ये किया जाएगा, हालांकि इंजन ऑप्शन तो सेम रहेंगे 1.2 लीटर नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल और 1.5 लीटर डीजल, लेकिन यहाँ पर आपको एक नया इंजन मिलेगा जो कि है 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन। तो जिनको एक परफॉर्मेंस वाला इंजन चाहिए था उनके लिए बहुत ही बढ़िया कार आने वाली है। बात करते हैं इसके इंटीरियर से, तो यहाँ पर इंटीरियर में भी चेंजेस किए जाएंगे। आपको प्रीमियम लेदर सीट्स दी जाएगी, फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया जाएगा, क्योंकि नेक्सॉन में आपको ये सारी चीज़ें मिलती है और यहाँ पर महिंद्रा को भी ये सब चीज़ें करनी पड़ेगी ताकि वो अपनी सेल्स बढ़ा सके। नया इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा और भी बहुत सारे फीचर्स आपको इस कार में नए से मिल जाएंगे। अब अगर बात करें ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो अप्रैल 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर टू पर आती है Skoda small size SUV. Skoda company अपनी एक छोटी एसयूवी को भारतीय बाजार में लॉन्च करने वाली है। हालांकि इतनी छोटी नहीं होगी कि टाटा पंच या फिर Hyundai Exter से राइवल करे, ये राइवल करेगी तकरीबन देखा जाए तो अपनी Hyundai की वेन्यू से और सुजुकी की ब्रीजा से। अब अगर बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो एक्सपेक्टेड प्राइसिंग चालू होगी आठ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन चौदह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार में जो लुक्स है वो आपको बहुत ही बेहतरीन मिल जाएगा। देखा जाए तो अगर स्कॉडा कोई एसयूवी लॉन्च कर रही है तो वो आपको बहुत ही प्रीमियम क्लास ऑफर करेंगे, बहुत ही शानदार आपको क्वालिटी मिलेगी और जो फीचर्स वगैरह हैं उनका जो वर्किंग रहेगा वो भी आपको बहुत ही शानदार ऑफर करवा दिया जाएगा। इंजन्स की बात करें तो उसमें हो सकते हैं आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलेंगे। पहला आपको मिलेगा 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल और दूसरा आपको मिल जाएगा 1.5 लीटर का naturally aspirated petrol engine. Five speed के मैनुअल ट्रांसमिशन और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आके वाली गाड़ी मिल सकती है। इसकी जो फर्दर अपडेट्स है ना, मतलब इनके जो प्लान्स है ना, वो आपको 27 फरवरी को और अच्छे से पता लग जाएंगे। तो तब यहाँ पर एश्योरिटी बिल्कुल हो जाएगी कि स्कॉडा कंपनी एक छोटी एसयूवी को भारतीय बाजार में उतारने वाली है, क्योंकि इनकी जितनी भी एसयूवी मार्केट में चलती है वो तकरीबन बारह से तेरह लाख रुपए के ऊपर है। कोई भी ऐसी एसयूवी नहीं है जो आठ लाख रुपए के अंदर में आए और मिडिल क्लास लोग उसको अफोर्ड कर सके। तो बहुत जल्दी ये कार लॉन्च होने वाली है। इंटीरियर में भी आपको बहुत अच्छा प्रीमियम मिलेगा, आप पाँच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे। जो फीचर्स हैं वो भी आपको ए वन क्वालिटी के मिलने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो सकती है, तो इसकी जो फर्दर अपडेट्स है वो तो जैसे कि मैंने आपको बताया 27 फरवरी को मिल ही जाएंगे और इसका जो लॉन्च है वो तकरीबन आपको मई 2024 तक भारतीय बाजार में मिल सकता है। नंबर थ्री पर आती है टाटा नेक्सॉन आई।
नेक्सॉन का सीएनजी वाला वेरिएंट बहुत ही जल्द भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाला है, क्योंकि लोग इस कार की बहुत डिमांड कर रहे थे सीएनजी में, क्योंकि उनको इसमें बहुत अच्छा माइलेज मिल जाएगा और जो लुक्स है वो तो आपको बहुत ही पसंद आता ही है। कार का जो एक्सपेक्टेड प्राइसिंग रहेगा सीएनजी का वो रहेगा तकरीबन 9 लाख रुपए। हालांकि लुक्स एंड डिज़ाइन में कोई भी चेंजेस नहीं किए जाएंगे, सेम पेट्रोल और डीजल वाला डिज़ाइन आपको मिलेगा और इंटीरियर में भी कोई भी चेंजेस नहीं किए जाएंगे। बाकी हो सकता है कि आपको एक नया कलर मिल जाए और नए अलॉय व्हील्स आपको इस कार में ऑफर करवा दिए जाएँ। बाकी ऐसा एक्स्ट्रा कोई भी चेंजेस आपको इस कार में देखने को नहीं मिलेगा। ये इंडिया की पहली ऐसी suv रहेगी जो कि आपको टर्बो चार्ज में मिलेगी और ट्विन सिलेंडर के साथ मिलने वाली है और इसमें आपको एक ही ट्रांसमिशन मिलेगा जो कि है 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो मार्च एंड 2024 तक ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 4 पर आती है महिंद्रा थार 5 डोर। थार के 5 डोर वाले वर्जन को काफ़ी बार स्पॉट किया गया है और देखा जाए तो बहुत जल्दी ये कार भारतीय बाजार में भी लॉन्च होने वाली है। इसकी प्राइसिंग चालू होगी तकरीबन 12 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 21 से 20 लाख रुपए के अंदर में मिल जाएगा। देखा जाए तो लुक्स एंड डिज़ाइन में ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं किए जाएंगे मेरे हिसाब से। तो यहाँ पर जो उसका जो साइज़ है वो यहाँ पर लंबा कर दिया जाएगा और जो स्पेस और कंफर्टेबिलिटी है वो यहाँ पर आपको थोड़ी ज़्यादा अच्छी मिल जाएगी। और जैसे कि लोग कंप्लेन करते थे कि यहाँ पर बूट स्पेस नहीं है, तो आपको जो बूट स्पेस है वो भी इसमें बहुत ही बढ़िया ऑफर करवा दिया जाएगा। हालांकि इंजन में कोई भी चेंजेस नहीं किए जाएंगे। 2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल और 2.2 लीटर का डीजल इंजन आपको इस कार में ऑफर करवा दिया जाएगा और कोई दूसरा इंजन ऑप्शन इसमें नहीं आने वाला। देखा जाए तो मेरे हिसाब से थार का जो क्रेज़ है वो यहाँ पर कम हो चुका है, लेकिन ठीक है, अपडेट थी तो मेरा देना ज़रूरी था। अब अगर बात कर लेते हैं ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो अप्रैल 2024 तक ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 5 पर आती है सुजुकी स्विफ्ट फेसलिफ्ट। जब से इस कार के फेसलिफ्ट को रिवील किया गया है तब से लोग एक ही क्वेश्चन कर रहे हैं कि कब ये कार भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है, क्योंकि अब तक का जो लुक्स इस कार में दिखाया गया वो सबसे बेस्ट लुक है और लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया है। कितने भी लुक्स आप देख लो, लेकिन स्विफ्ट का जो ये जो लुक्स है इतना प्रीमियम और इतना क्लासी बनाया गया है कि ये लुक्स आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आ जाएगा। 5 सीटर हैचबैक के अंदर ये कार आएगी जिसकी प्राइसिंग चालू हो सकती है 6 लाख रुपये से और इसका जो टॉप मॉडल है वो यहाँ पर तकरीबन आपको 12 लाख रुपये के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है जैसे कि मैंने आपको बताया बहुत शानदार कर दिया गया है, नए इलेक्ट्रिकल्स आपको मिलते हैं तो देखने में कार एकदम प्रीमियम लगती है। हालांकि जो फीचर्स दिखाए गए हैं वहाँ पर उतने फीचर्स आपको नहीं मिलेंगे क्योंकि वो फीचर्स आपको फॉरेन मार्केट में मिलती है और इंडियन मार्केट में इतने फीचर्स नहीं देंगे, नहीं तो कार का जो प्राइस है वो बढ़ जाएगा। लेकिन जितने फीचर्स दिए जाएंगे वो बहुत ही बढ़िया रहेंगे। हालांकि बिल्ड क्वालिटी तो आपको फिर भी घटिया ही मिलेगी, लेकिन ठीक है, लुक्स आपको बहुत अच्छा मिल जाएगा, माइलेज आप बहुत अच्छा निकाल लोगे और इंजन में कोई भी चेंजेस नहीं किए जाएंगे। इंटीरियर में जो फीचर्स हैं उनमें भी यहाँ पर आपको चेंजेस मिल जाएंगे। अब अगर बात करें ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो मई 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 6 पर आती है टोयोटा रेज। रेज एक 5 सीटर suv है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगी। 8 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 14 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो काफ़ी स्टाइलिश और मस्कुलर है, देखने में कार बहुत ही शानदार लगती है। यहाँ पर आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स के सेटअप में एलईडी डीआरएल मिल जाते हैं, एलईडी हेडलाइट मिल जाती है, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी और बल्ब इंडिकेटर्स ऑफर किए जाएंगे। अब अगर बात करते हैं इसके इंजन की, तो इसमें आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाएगा। कार के इंटीरियर से बात करें तो यहाँ पर आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो फीचर्स हैं, जो सेफ्टी फीचर्स हैं, वो आपको बहुत ही बढ़िया इस कार में ऑफर करवा दिए जाएंगे। जैसे कि हो गया 8 inch infotainment system, digital driver display, auto climate control, cruise control, safety के लिए 6 एयरबैग्स, एबीएस, ईबीडी, ये सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाएंगे। अब अगर बात करें ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो अप्रैल 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 7 पर आती है होंडा W R V. W R V एक कॉम्पैक्ट 5 सीटर SUV रहेगी जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 8 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 14 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो आपको बहुत ही बढ़िया मिल जाएगा। देखा जाए तो पहले के मुकाबले आपको बहुत ही तगड़ा लुक्स अब ऑफर किया जाएगा और नए इलेक्ट्रिकल सेटअप आपको इस कार में मिलेंगे। अब अगर बात करें इसके इंजन की, तो उसमें आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.5 लीटर का D O H C I V tech petrol engine, जिसमें आपको 121 बी एच पी की पावर और 145 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा, 5 स्पीड की मैनुअल ट्रांसमिशन और सी वी टी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपकी वाली गाड़ी मिल जाती है। बात करते हैं इसके इंटीरियर से, तो आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। फीचर्स में आपको मिलेगा 7 inch infotainment system, steering wheel mounted controls, remote engine start, auto AC, safety के लिए 6 airbags, ABS, EBD, hill start assist, adaptive cruise control, ये सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाएंगे। अब अगर बात करें ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो ये कार अप्रैल 2024 में भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 8 पर आती है फोक्सवैगन पोलो। जी हाँ दोस्तों, पोलो वापसी भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। 5 सीटर हैचबैक के अंदर ये कार आती है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 7 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 13 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही शानदार रहेगा। पहले के मुकाबले बहुत कुछ चेंज किया जाएगा। इसमें आपको I Q L E D headlights मिलेगी जिनकी जो नाइट विजिबिलिटी है वो आपको बहुत ही तगड़ी मिल जाएगी। बात करते हैं इसके इंजन की, तो इसमें आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 82 बी एच पी की पावर और 110 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। 5 स्पीड की मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपकी वाली गाड़ी मिल जाएगी। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। फीचर्स में आपको मिल जाएगा यहाँ पर T F T driver display, infotainment system मिलेगा नया सा, 3 ड्राइव मोड्स मिलेंगे और जो सेफ्टी फीचर्स है वो भी आपको बहुत ही बढ़िया मिल जाएंगे। अब अगर बात करें ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो मई 2024 में ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर 9 पर आती है सुजुकी ए क्रॉस। ए क्रॉस एक 5 सीटर SUV है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। 8 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 14 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही शानदार है, बहुत ही तगड़ा लुक्स एंड डिज़ाइन आपको इस कार में मिलता है। स्पोर्टी और मस्कुलर लगती है। ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिल जाता है, तो विजिबिलिटी को लेकर भी कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। कार के इंजन की बात करें तो इसमें आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलेंगे। पहला आपको मिलेगा 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल और दूसरा आपको मिल जाएगा 1.5 लीटर में ही सीएनजी इंजन। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आके वाली गाड़ी मिल जाती है। कार के इंटीरियर से बात करें तो यहाँ पर आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। सेवन इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, Apple CarPlay, Android Auto connectivity के साथ में dual zone climate control, heads up display, three sixty degree camera, six airbags, ABS, EBD, ये सारे फीचर्स आपको इस कार में ऑफर करवा दिए जाएंगे। अब अगर बात करें कि ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी तो जून 2024 तक ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि नौ गाड़ियों में से आपको कौन सी गाड़ी यहाँ पर बहुत ज़्यादा पसंद आई है या फिर कौन सी गाड़ी को आप अपनी फैमिली के लिए लेना पसंद करोगे। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.